हेलो गाइस, मैं हूँ रुबीना, neta ka kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बथुए आलू की मिक्स सब्ज़ी बनाकर दिखाऊंगी। तो चलिए कैसे बनती है बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने लिया है दो बड़ी प्याज, मैंने लिया है लहसुन, हरी लहसुन, वाइट लहसुन, अदरक का टुकड़ा, मैंने लिया एक बड़ा टमाटर जिसे मैंने चॉप कर लिया। मैंने लिया है बथुआ, मैंने लिया है आलू। सबसे पहले मैं तेल में प्याज ऐड करूँगी, इसे अच्छे से चलाऊंगी। अब मैं इसमें ऐड करूंगी सारे कटे मसाले, जिसमें मैंने लिया है लहसुन, मैंने लिया है अदरक, मैंने लिया है हरी लहसुन और मैं इसमें हरी मिर्च ऐड करूंगी और इसे अच्छे से मिक्स करूंगी। मैं इसे लाइट ब्राउन करूंगी और फिर मैं इसमें, देखिए मेरी प्याज पिंक हो गई। अब मैं इसमें ऐड करूंगी आलू और इसे भी प्याज के साथ फ्राई करूंगी। तो मैं इसे आलू को प्याज के साथ फ्राई कर लूँगी ताकि आलू का जो पानी है उसी में आलू फ्राई होके गल जाए। अब मैंने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। मसाले इसके साथ अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी बथुआ। तो मेरे आलू फ्राई करते हुए दस मिनट हो गया है। अब मैं इसमें बथुआ ऐड कर दूंगी और इसे भी पाँच मिनट फ्राई करूंगी। तो देखिए ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाती है। देखिए बथुए ने पानी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है और अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करूंगी। मैंने सबसे पहले इसमें टमाटर डाल दिया है और इसे अच्छे से चला लूँगी। टमाटर को गलाने के लिए मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। तो मैंने ये नमक स्वाद अनुसार डाल दिया है और इसे अच्छे से चलाऊंगी, ढक के मैं रख दूंगी। देखिए मेरी बथुए की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई। तो चलिए मैं इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए सब बथुए की सब्ज़ी मेरी कंप्लीट हो गई है। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो अगर मेरी डिश आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल neta ka kitchen को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं दोबारा। अल्लाह हाफिज़।